हेलो फ्रेंट्स आज हम शोल्डर डिस्लोकेशन के ट्रीट्मेंट की सबसे आदुनीकतम तकनीक के बारे में बात करने वाले हैं अगर आपको शोल्डर डिस्लोकेशन की तकलीफ है कंदा बार बार उतर जाता है कंदा बार बार निकल जाता है हैं जो सरजरी आज की डेट में मैं सीवियर डिसलोकेशन के प्रॉब्लम के लिए बेस्ट सरजरी मानता हूं इस सरजरी में हम कंदे के अंदर से ही एक हड़ी का टुपड़ा ले जते हैं और जहां पे हड़ी का लॉस हो जाता है वहां पे वो हड़ी हम दूरबिन के द्वारा डाल देते हैं हम इसके अंदर Smith & Nephew के double button technology का यूज करते हैं तो इसमें एक special device के द्वारा दो बटन आगे और दो बटन पीछे लगके हड़ी के जो loss हो गया है उसको हम cover कर देते हैं इस system को Smith & Nephew double button system कहते हैं और आज की डेट में यह shoulder dislocation के लिए सबसे अच्छी सरजरी मानी जाती है यह surgery conventional latargic surgery के तुलना में काफी बैतर है क्योंकि इसमें एक तो screw का use नहीं करना पड़ता है इसमें हम पूरी तरह से lebrum repair, bankart repair और remplisage की surgery को साथ में कर सकते हैं और जो हड़ी का टुड़ा हम डालते हैं वह extra article हो जाता है मतलब वो उसके उपर हमारा synovium layer, bankart layer और lebr program layer repair हो जाता है तो जिसके कारण से जो हड़ी का टुकड़ा हम डालते हैं बटन के साथ वो joint के बाहर आ जाता है तो किसी तरह का नुकसान नहीं कर पाता है इससे stability भी बहुत अच्छी आती है आप sports activity में वापस जा सकते हो और कंदा वापस उतरने का risk जो है वो नकरने होता ह सबसे कम रहता है तो आज की डेट में अगर आपको shoulder dislocation की तकलीफ है बहुत ज्यादा shoulder dislocations हो रहे हैं और साथ ही साथ में bone loss आपका ज्यादा है 15 प्रतिशत से अधिक है तो ऐसे cases में सबसे best surgery इसमें ते नेफ्यू double button bone block surgery है यह surgery आर्थ्रोस्कोपी दूर्पिं के माद्यम से क जाती है इसमें open surgery मतलब खोलने की आवश्यक्ता नहीं पड़ती है और लेटार्जेट surgery की तरह इसमें screw डालने की आवश्यक्ता भी नहीं पड़ती है अगर आपको इस surgery के बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो नीचे दियेगा नंबर पर संपक कर सकते हैं साथ ही साथ इसकी एक live surgery हमने upload कर रखी है अगर आपको इसकी detail वीडियो देखनी है तो इसकी live surgery को आप definitely देख के इसके बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं धन्यवाद